जेश्री रादे दोस्तों कैसे हैं आप सब आशक करती हूँ आप सब स्वस्त होंगे मस्त होंगे सुरक्षित होंगे दोस्तों आज का यह उपाय उन सब के लिए है जो अपने विवाह को लेकर बहुत परिशान हैं काफी लंबे समय से प्रयास कर रहे हैं लेकिन विवाह नही दोस्तों उपाय बहुत छोटा सा है अत्यंत सरल उपाय है आपको कोई मंदिर नहीं जाना कोई उपवास नहीं रखना कुछ नहीं करना है बस आपको अपने घर में ही एक छोटी सी पूजा करनी है दोस्तों इसके लिए आप सुबह जल्दी उठकर इसनानादी करके स्वक्ष या फोटो जो भी आपके पास उपलब्ध हो रखें, साथ में एक शुद्द जल का एक पात्र रख लें, उसके पश्यात वगवान गौरी शंकर की यथा संभो जैसे आप पूजा करते हैं, वैसे करें, धूब, दीप, नैवेद, पुष्प, अर्पित करें, चंदन, कुंकु आदि से टीका करें, और उसके पश्यात इस छोटे से मंत्र का जाप करें, मंत्र इस प्रकार है, हे गौरी शंकरार धांगी, यथा तुम शंकर प्रिया, तथा मा, कुरु कल्याडी, कांत कांताम, सुदुर लुभाम, दोस्तों ये छोटा सा मंत्र है, इस मंत्र की आपको भ और शाम, शाम को प्रदोशकाल में नित्य प्रति दिन करना है, कम से कम 21 दिन तो बिना इस चिश का इंतिजार किये, कि मैंने एक दिन पूझा कर ली, दो दिन पूझा कर ली, अभी तक इसका कोई फल नहीं मिला, तो मैं पहले ही बता देती हूँ, 21 दिन आपको कोई फल नह होगी, इस बात की टेंशन बिना लिए, कि पता नहीं, आपको यह उपाय फल देगा, या नहीं देगा, बहुत उपाय कर डाले, किसी का फल नहीं मिला, तो इसका क्या फल मिलेगा, चलो एक बार आजमा कर देख लेते हैं, इन सब विचारों के साथ, अगर आप यह पूझा करेंगे, यह मंतर जाप करेंगे, तो मैं पहले ही बता देती हूँ, आपको इसका कोई फल नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप अपने आपको अपनी किसमत को भगवान को सौप के यह पूझा करते हैं, तो यकीन मानिए, 21 दिन के बाद आपको परणाम अवश्य देखने को मि अगर हम कोई भी पूझा पाट, कोई भी उपाय करते हैं, और उसके लिए हम दिन गिनते हैं कि पता नहीं कितने दिन में पूरा होगा, या आपको कोई उपाय बताता है, तो अगर आपको पहला सवाल यह होता है, कि कितने दिन करना है, तो समझ लेजे, आपको उसका कोई फल नहीं मिलेगा parce qugwafy आपका दिल देखते हैं reviewing इक्षाशक्ति देखते हैं आपका भक्ती देखते हैं कि आपको में कितनी आस्था पितनी भक्ती है अगर आप आपकी भक्ती सची होती है तो आप दिन कभी नहीं गिनते और जब आप बिना दिन गिने कोई उपाय करते है तो उसका फल आपको शेग्रती शेग्र मिलता है. लेकर जब आपको कोई उपाय करने से पहले आपको यह ठंचन हो जाती है कितने दिन करना पड़ेगा कितना लंबा करना पड़ेगा, कितनी बार करना पड़ेगा यह सब विचार अगर दिमाग में आते हैं तो दोस्तों उसी वक्त उस उपाई का फल समाप्त हो जाता है इसलिए यह सब बातें दिमाग में लाए बिना बस आग बं करके भगवान पर विश्वास करके इस उपाई को अवश्य कीजिएगा दोस्तों यही मन्तर, इसी मन्तर का जाप माता जानकी ने भी गोरी माता के सम्मुख भगवान प्रभुश्री राम को प्राप्त करने ही तो किया था और उन्होंने तो पूरे विश्वास और शद्धा के साथ किया था, तो आप भी एक बार विश्वास और शद्धा के साथ इस उपाई को करिए, खुद को भगवान गौरिशंगर को सौप कर, कि आप ये उपाई कर रहे हैं, बाकी वो समझा लें, तो वो जरूर समझा लेंग और दोस्तों, अगर आपके दामपत्य जीवन में समस्या आ रही हैं, तो भी आप इस मंत्र का जब निरंदर कर सकते हैं, कम से कम तीन महीने, इससे आपके दामपत्य जीवन में खुशी आएंगी, और एक बात और बता दू, ये उपाई आपको किसी भी सोमवार के दिन से और आपको यह उपाई अपने लिए स्वयम करना है, ना तो माता पिताब के लिए कर सकते हैं, न कोई और, ये आपको अपने विवाह की एक्षापूर्ती है, तो स्वयम करना होगा, छोटा सा उपाई है, बहुत ही आसानी से किया जा सकता है, एक बार जरूर करिएगा, उम अनुकामना पूर्ती है, तो कमेंट बॉक्स में हरर महादेव जरूर लिखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए उपाई के साथ, तब तक आप सब हस्ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, जैश्री रादे हरर महादेव